हेलो दोस्तों तो आपका स्वागत है हमारे YouTube channel Indian exam maker पर। तो दोस्तों, आज हम करने वाले हैं इंडियन Railway के TC TTE Group-D और एएलपी के GK GS and GA के अति महत्वपूर्ण 25 प्रश्न की क्लास वन। और दोस्तों, ये क्वेश्चंस इंडियन Railway के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है और दोस्तों, इंडियन Railway की भर्ती बहुत ही जल्द आप लोगों के लिए निकल कर आने वाली है। इसलिए दोस्तों, आप सभी लोग अपनी तैयारी को अच्छे से अच्छा बनाए रखें। और दोस्तों, ये क्वेश्चंस इंडियन Railway में के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसलिए एक भी क्वेश्चन को स्किप मत करना। तो चलिए दोस्तों, आज की क्लास को स्टार्ट करते हैं। और दोस्तों, इन क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करने के लिए आपको पीडीएफ भी एकदम फ्री में प्रोवाइड की जाएगी। ये आपको कैसे मिलेगी, ये आपको वीडियो के लास्ट में बता दिया जाएगा।
तो इसी तरह से आप लोगों को डेली प्रैक्टिस सेट करवाए जाएंगे, इसलिए जल्दी से वीडियो लाइक करने के बाद चैनल को सब्सक्राइब कर दो और नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर दो ताकि हमारी अगली वीडियो सबसे पहले आप लोगों तक पहुंच सके। तो दोस्तों आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर 26। मेरा मतलब क्वेश्चन नंबर आप लोगों के लिए 1 ही है। किसी व्यक्ति के अवैध निरोध के मामले में न्यायालय द्वारा निम्नलिखित में से क्या जारी किया जाता है? 1 बंदी प्रत्यक्षीकरण, बी परमादेश, सी उत्प्रेषण लेख, डी क्वो वारंट। तो दोस्तों इसका सही आंसर ए बंदी प्रत्यक्षीकरण। ये बंदी प्रत्यक्षीकरण होता क्या है दोस्तों? जब किसी व्यक्ति को किसी अपराध में गिरफ्तार किया जाता है तो न्यायालय में उस व्यक्ति को पुलिस द्वारा 24 घंटे के अंदर सशरीर उपस्थित करना होता है। क्वेश्चन नंबर 27, दबाव समूहों के संबंध में निम्नलिखित में से क्या सही नहीं है? ए दबाव समूहों का लक्ष्य सरकार पर कब्जा करना होता है। बी दबाव समूहों का लक्ष्य सरकारी नीतियों को प्रभावित करना होता है। सी दबाव समूह अपने समूह के हित को उजागर करते हैं। या फिर डी दबाव समूह का विलक्षण हितों की समरूपता है। तो दोस्तों इसमें सही आंसर ए है, दबाव समूहों का लक्ष्य सरकार पर कब्जा करना होता है। दोस्तों ये कथन गलत है कि दबाव समूहों का लक्ष्य सरकार पर कब्जा करना होता है, बल्कि दबाव समूह सरकार पर कब्जा नहीं बल्कि सरकार पर किसी मुद्दे को लेकर उन पर दबाव बना सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 28, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत केंद्रीय प्रशासनिक अधिकरण या फिर कैट के निर्णय को उच्चतम न्यायालय में चुनौती दी जा सकती है? ऑप्शन ए 323 ए, ऑप्शन बी 329, ऑप्शन सी 343 सी या फिर ऑप्शन डी 343 के। तो दोस्तों इसका सही आंसर ऑप्शन ए है। अनुच्छेद 323 ए के अंतर्गत केंद्रीय प्रशासनिक अधिकरण या फिर कैट के निर्णय को उच्चतम न्यायालय में चुनौती दी जा सकती है। क्वेश्चन नंबर 29, निम्नलिखित में से क्या बहुल कार्यपालिका का उदाहरण है? Option A USA, option B UK, option C Bharat या फिर ऑप्शन डी स्विट्जरलैंड। तो दोस्तों इसका सही आंसर ऑप्शन डी है, स्विट्जरलैंड। दोस्तों स्विट्जरलैंड में बहुल कार्यपालिका है, जबकि हमारे भारत, यूएसए, अमेरिका और यूके में एक राष्ट्रपति होने की वजह से एकल कार्यपालिका होती है, लेकिन स्विट्जरलैंड में सात कार्यपालिका हैं, इसलिए इसे बहुल कार्यपालिका कहा गया है। क्वेश्चन नंबर तीस, भारत के संविधान में शामिल राज्य नीति के निर्देशक सिद्धांतों की अवधारणा किसके संविधान से ली गई है? मतलब राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांतों की अवधारणा कहाँ के संविधान से ली गई है? Option A Australia, option B USA America, option C Canada, option D Ireland. तो दोस्तों इसका सही आंसर है option D Ireland. Question number इकतीस, पेशवा प्रथा ब्रिटिश द्वारा किस पेशवा के काल में समाप्त की गई थी? Option A Raghunath Rao, option B Narayan Rao, option C Madhav Rao second और या फिर ऑप्शन डी बाजीराव सेकेंड। तो दोस्तों इसका सही answer option D Bajirao second के समय में। क्वेश्चन नंबर बत्तीस, राजा खरवेल किस चेंदी वंश के महानतम शासक थे? Option A Cholamandalam, option B Kalinga, option C Kannauj या फिर ऑप्शन डी पुरुषपुर। तो दोस्तों इसका सही answer option B Kalinga. Question number तैंतीस, मुखिया स्वहस्ताक्षरित आवेदन देकर अपने पद से परित्याग कर सकता है। बिहार पंचायती राज अधिनियम 2006 के अंतर्गत उसे अपना आवेदन किसे प्रेषित करना होगा? ऑप्शन ए प्रखंड विकास पदाधिकारी, ऑप्शन बी उप विकास आयुक्त, ऑप्शन सी जिलाधिकारी या फिर ऑप्शन डी जिला पंचायती राज पदाधिकारी। तो दोस्तों इसका सही आंसर ऑप्शन डी जिला पंचायती राज पदाधिकारी। क्वेश्चन नंबर चौंतीस, किस चार्टर एक्ट से चीन के साथ ईस्ट इंडिया कंपनी का व्यापार एकाधिकार समाप्त हो गया? ऑप्शन ए चार्टर एक्ट सत्रह सौ तिरानवे, ऑप्शन बी चार्टर एक्ट अठारह सौ तेरह, ऑप्शन सी चार्टर एक्ट अठारह सौ तैंतीस या फिर ऑप्शन डी चार्टर एक्ट अठारह सौ तिरपन। तो दोस्तों इसका सही answer option C charter act अठारह सौ तैंतीस। क्वेश्चन नंबर पैंतीस, परिसंघ बनाने का विचार सर्वप्रथम किसने प्रस्तावित किया था? ऑप्शन ए भारतीय परिषद अधिनियम अठारह सौ बानवे, ऑप्शन बी मार्ले मिंटो सुधार, ऑप्शन सी मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार या फिर ऑप्शन डी नेहरू रिपोर्ट 1928। तो दोस्तों इसका सही आंसर है ऑप्शन डी नेहरू रिपोर्ट 1928। क्वेश्चन नंबर छत्तीस, वलयाकार रूप में नदियां किस दिशा में बहती हैं? ऑप्शन ए पश्चिम से पूर्व की ओर, ऑप्शन बी उत्तर से दक्षिण की ओर, ऑप्शन सी वलय के समान या फिर ऑप्शन डी अनुप्रस्थ दिशा में। तो दोस्तों इसका सही आंसर है वलय के समान, ऑप्शन सी वलय के समान। क्वेश्चन नंबर सैंतीस, बाल्टिक सागर के बंदरगाह व्यापार के लिए सर्दियों में भी क्यों खुले रहते हैं? ऑप्शन ए यह उष्णकटिबंधीय पट्टी में है। ऑप्शन बी उत्तरी अटलांटिक प्रवाह गर्म सागर धारा के उस क्षेत्र में बहती है, या फिर ऑप्शन सी स्थानीय रक्षक इसे गर्म रखते हैं, या फिर ऑप्शन डी पश्चिमी विक्षोभ तापमान में काफ़ी वृद्धि कर देते हैं। तो दोस्तों इसका सही आंसर ऑप्शन बी उत्तरी अटलांटिक प्रवाह गर्म सागर धारा उस क्षेत्र में बहती है। क्वेश्चन नंबर अड़तीस, जलवायु आधारित क्षेत्रों का वर्गीकरण किसके आधार पर किया जाता है? ऑप्शन ए भूमध्य रेखा से दूरी, ऑप्शन बी ऊंचाई, ऑप्शन सी वर्षा, या फिर ऑप्शन डी समुद्र से दूरी। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन सी वर्षा। क्वेश्चन नंबर उनतालीस, प्रमुख दक्षिण पश्चिम एशियाई तेल क्षेत्र कहाँ स्थित है? ऑप्शन ए फारस की खाड़ी के तटीय क्षेत्र, option B Euphrates Tigris basin, option C अरब मरुस्थल, और फिर ऑप्शन डी रब अल खली मरुस्थल। तो दोस्तों इसका सही आंसर है ऑप्शन ए फारस की खाड़ी के तटीय क्षेत्र। क्वेश्चन नंबर चालीस, निम्नलिखित में से किसके भीतर बृहस्पति का गैलीलियन उपग्रह नहीं है? Option A Europa, option B Ganymede, option C Callisto, या फिर ऑप्शन डी डीमोस। तो दोस्तों इसका सही आंसर है option D Deimos. Question number इकतालीस, शीत संवेदी पादपों की झिल्ली लिपिड में क्या होता है? ऑप्शन नंबर ए कम अनुपात में संतृप्त वसा अम्ल, ऑप्शन बी कम अनुपात में असंतृप्त वसा अम्ल, ऑप्शन सी समानुपात में संतृप्त एवं असंतृप्त वसा अम्ल, या फिर ऑप्शन डी उच्च अनुपात में असंतृप्त वसा अम्ल। तो दोस्तों इसका सही आंसर है ऑप्शन डी उच्च अनुपात में असंतृप्त वसा अम्ल। क्वेश्चन नंबर बयालीस, श्वसन कैसी प्रक्रिया मानी जाती है? ऑप्शन ए संश्लेषणात्मक प्रक्रिया, ऑप्शन बी अपचयी प्रक्रिया, ऑप्शन सी आरोही प्रक्रिया, या फिर ऑप्शन डी तनुकरण प्रक्रिया। तो दोस्तों इसका सही आंसर है ऑप्शन बी अपचयी प्रक्रिया। क्वेश्चन नंबर तैंतालीस, भ्रूण के पोषण में कौन सी संरचना सहायक होती है? ऑप्शन ए पीतक झिल्ली, ऑप्शन बी उल्ब झिल्ली, ऑप्शन सी गुप्तकोश, या फिर ऑप्शन डी प्लेसेंटा। तो दोस्तों इसका सही आंसर है ऑप्शन ए पीतक झिल्ली। क्वेश्चन नंबर चवालीस, कॉपर सल्फेट का जलीय घोल प्रकृति में अम्लीय होता है क्योंकि लवण में होता है। Option A dialysis, option B electrolysis, option C hydrolysis, या फिर ऑप्शन डी फोटोलाइसिस। तो दोस्तों इसका सही आंसर है option C hydrolysis. Question number पैंतालीस, कॉफी किस क्षेत्र का पौधा है?
ऑप्शन ए उष्णकटिबंधी, ऑप्शन बी शीतोष्णकटिबंधी, ऑप्शन सी ए और बी दोनों, या फिर ऑप्शन डी उपरोक्त में से कोई नहीं। तो दोस्तों इसका सही आंसर है ऑप्शन ए उष्णकटिबंधी। क्वेश्चन नंबर छियालीस, आधुनिक ओलंपिक खेलों की शुरुआत किस सदी के अंत में हुई? ऑप्शन ए उन्नीसवीं सदी, ऑप्शन बी अठारहवीं, ऑप्शन सी सोलहवीं या फिर ऑप्शन डी सत्रहवीं। तो दोस्तों इसका सही आंसर है ऑप्शन ए उन्नीसवीं सदी। ओलंपिक खेलों की शुरुआत उन्नीसवीं सदी के अंत में हुई। क्वेश्चन नंबर सैंतालीस, प्रतिरोध रंग कोड में चौथा बैंड किसका घोतक है? ऑप्शन ए सहायता स्तर, ऑप्शन बी दस की शक्ति, ऑप्शन सी प्रतिरोध का कुल मान या फिर ऑप्शन डी प्रतिरोधक का पदार्थ। तो दोस्तों इसका सही आंसर है ऑप्शन ए सहायता स्तर। क्वेश्चन नंबर अड़तालीस, खगोल भौतिकी में बाह्य अंतरिक्ष में परिकलित होल को जहां से तारे और ऊर्जा निकलती हैं क्या नाम दिया गया है? Option A black hole, option B ozone hole, option C asteroid blade या फिर ऑप्शन डी व्हाइट होल। तो दोस्तों इसका सही आंसर है option D white hole. Question number उनचास, न्यूक्लियर रिएक्टर में न्यूट्रॉन को किससे अवमंदित किया जाता है? ऑप्शन ए विखंडनीय पदार्थ, option B moderator, option C नियंत्रण छड़ या फिर ऑप्शन डी शीतल प्रणाली। तो दोस्तों इसका सही आंसर है option B moderator. Question number पचास, अंगुली लेखन विज्ञान को सामान्यतः किस नाम से जानते हैं? ऑप्शन ए कार्बन काल निर्धारण, ऑप्शन बी जल छाप, ऑप्शन सी अंगुली छाप या फिर ऑप्शन डी इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम। तो दोस्तों इसका सही आंसर है ऑप्शन सी अंगुली छाप।
तो दोस्तों ये थी रेलवे की GK GS and GA की क्लास वन। और दोस्तों इसी तरीके से डेली एक महीने तक आपको क्लास प्रोवाइड की जाएंगी।
और अगर आपको इन क्वेश्चंस को दोबारा पढ़ने के लिए, प्रैक्टिस के लिए इन क्वेश्चंस की पीडीएफ चाहिए तो ज़्यादा कुछ नहीं, वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद नोटिफिकेशन बेल को ऑन करना है और कमेंट में बताना है, मैं आपको सेंड कर दूंगा, जिसके आपसे कोई भी पैसे नहीं लगेंगे।